तो इन्होंने ये कहा कि भाई कैसे सेटल करेंगे। इन्होंने ट्रस्ट जापान पे इसलिए किया क्योंकि जापान ने इनका आज़ादी से पहले भी साथ दिया, तो जापान इन्हें फाइनेंशियल एड देती है सॉफ्ट लोन के नाम पर। सॉफ्ट लोन का मतलब क्या होता है बच्चों, कि जैसे आपने दो सौ करोड़ का लोन लिया तो आपको पच्चीस पैसे साल का ब्याज देना बस। कितना इजी है। बाकी कंट्रीज देती है तो five percent, ten percent, eight percent लेती है, पच्चीस पैसा भी ब्याज नहीं लेता। कहता है दान में दे दिया एक तरीके से, सॉफ्ट लोन देती है। तो जापान हमेशा डेवलपमेंट में लगी रही। जापान इनके कंस्ट्रक्शन में, रेलवे कंस्ट्रक्शन में, न्यूक्लियर के लिए, सबके लिए खड़ी रही। तो इंडिया ने सबसे पहले इनके साथ अपनी ऑटोमोबाइल सुधारने की कोशिश की। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सुधारने के लिए इंडिया ने दो कंट्रीज़ को अलाउ किया, एक थी होंडा उनकी कंपनी और दूसरी थी कावासाकी। इन दोनों को तो इंडिया में इन्होंने अलाउ कर दिया। तो फॉरेन से आने वाले पहले ट्रस्ट के साथ जो खेप है वो जापान से आएगी। न्यूक्लियर, सिविल न्यूक्लियर के लिए जो हम कंस्ट्रक्शन की बात करते हैं उस पर हमने सबसे पहले जो एफर्ट्स लगाए बच्चों, वो हमने एफर्ट्स लगाए किसके साथ मिलके, वो हमने एफर्ट्स लगाए यू एस एस आर के साथ मिलके, वो हमने लगाए कनाडा के साथ मिलके। तो इन पर भी हमने थोड़ा बहुत ट्रस्ट दिखाया न्यूक्लियर, है ना, रिएक्टर्स बनाने के लिए। बट ये nuclear reactors for research purpose थे, ये न्यूक्लियर एनर्जी जनरेट नहीं कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं इंडिया का डेवलपमेंट हो नहीं रहा। और दूसरा इंडिया ने क्या किया इस टाइम पर, इन्होंने ओपन मार्केट रिफॉर्म्स में अपने आप को नहीं डाला। इन्होंने क्या किया, we will be the closed economy. अब क्लोज्ड इकोनॉमी का सिंपल सा मतलब क्या है, कंट्री वही करेगी जो कंट्री को आता है, कंट्री वही खाएगी जो कंट्री बनाती है। अब कंट्री ने क्या किया, हमें सेल्फ रिलायंट चाहिए, मतलब आत्मनिर्भरता चाहिए। किस चीज पे आत्मनिर्भरता चाहिए? अपने उद्योग पे, अपने उद्योगों पे। तो इन्होंने पहले फाइव ईयर प्लान्स तो जो थे उसमें क्या कहा, पहले में कृषि आत्मनिर्भरता लाए, दूसरे में क्या लाए, व्यापारिक औद्योगिक आत्मनिर्भरता। तो भारत जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद बढ़ा तो भारत के साथ सबसे पहला चैलेंज था फूड सिक्योरिटी। और इस फूड सिक्योरिटी के लिए अमेरिका के संसद में एक यू एन का कानून है जिसका नाम है P L four eighty, public law चार सौ अस्सी, जिसके तहत अमेरिका गरीब देशों को खाद्यान्न सामग्री आज भी प्रोवाइड कराता है, फूड ग्रेन्स। अगर आप भूखे हो तो आपको मुफ्त में अनाज देगा। And India was keen to have wheat. हमारे पास गेहूं नहीं था, बढ़िया लाल गेहूं। कभी पापा अगर हो, कोई बुजुर्ग हो, दादा दादी हो, है ना, तो उनसे पूछना कि गेहूं पहले कौन सा था, तो कहेंगे एकदम बढ़िया लड़का वाला मेहरून रंग का गेहूं आता था, बढ़िया वाला। वो बढ़िया नहीं था, वो थर्ड ग्रेड था।
बट पहले शुरुआत में आज़ादी के बाद जो हमें गेहूं राशनिंग में बांटा गया वो अमेरिका से मंगाया गया, इंफीरियर क्वालिटी ऑफ ग्रेन आया, बट क्योंकि हम भूखे थे। अब जब आपको भूख लगती है तो आप ठेले वाला भी वेज कबाब खा लेते हो, भले वो चार दिन पुराना मैदा तेल में लपेट के, दो दिन पुराना कबाब डाल के, चार दिन पुरानी हरी चटनी डाल के, छः दिन पुराना कागज़ जिससे पसीना पोछा उसमें रोल करके आपको दे दे, आप ठूस लेते हो, क्योंकि आपको भूख लगी है। सेम यहाँ होता था, क्योंकि हमें भूख लग रही थी, हमारे पास गेहूँ नहीं थे, तो जो हमें गेहूँ मिला हम वो खाएंगे। हमारे देश में टेस्ट के चक्कर में हम कुछ भी खा लेते हैं, मानते हो ना? तो वही चीज़ यहाँ पे हो रही है, इनको भूख लग रही थी तो हमने पब्लिक लॉ चार सौ अस्सी के तहत इनसे गेहूं लेना स्टार्ट किया। अब नेहरू को एक चीज़ समझ में आ गई कि अगर देश को स्ट्रांग बनाना है तो हमको क्या चाहिए, हमको फूड ग्रेन सिक्योरिटी चाहिए। अगर हमें फूड ग्रेन सिक्योरिटी नहीं मिली तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। तो उन्होंने पहला नारा ही दिया कि देश को खाद्यान्न संपन्न बनाना है, हम बाहर से खाना तो न मांगे, हमारे पास कृषि तो है। तो लोगों को जगाया, उन्होंने कहा अब अच्छा देश आज़ाद हुआ था अभी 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 हमारे खून में खून दौड़ रहा है, नहीं रगों में खून दौड़ रहा है। कौन से भैया? तो यार क्लास लेंगे मोटे भैया तो क्या करेंगे, छह बजे के बाद है, ठीक। अब यहां पर क्या है, ये सारी चीजें जो चलती है यहां पर बेसिक चीजें आपको समझनी है। यहां पर ये हुआ कि उनकी रगों में बढ़िया सा खून दौड़ रहा है अभी आज़ादी का। अब इन्होंने कहा भाई जब आज़ादी का खून दौड़ रहा है तो अब हमें सारे रेगुलेशन उसी के हिसाब से करने, हमारे पास अल्टरनेट ऑप्शन कोई नहीं है। अब हम सारी चीजें ऐसी करेंगे जो हमारा देश बोलेगा। उन्होंने कहा खाद्यान्न पैदा करो, उन्होंने कहा सीना चीर देंगे अपना, खाना पैदा करेंगे। पांच साल में हमने इतना पैदा कर लिया, खाने के बाद बटोरना चालू हो गया, मतलब सिक्योरिटी फूड ग्रेन की हमने एक ही साल में ले ली। तो पहले ईयर में सिक्योरिटी ले ली, ये बहुत बड़ी चीज़ है। पहले ईयर में हम फूड सिक्योरिटी पे आ गए, ये बहुत बड़ी चीज़ थी। तो कहीं ना कहीं नेहरू की पहली चीज़ तो काम आई। तो अभी क्या करा, इंटरनली डिस्टर्ब नहीं होना चाहता। आज जब कोई कंट्री अगर आंतरिक रूप से लड़ रही होती है तो क्या चाहती है, बाहर से हमारी लड़ाई ना हो। जैसे नेहरू कहता है हिंदी चीनी भाई भाई हम दोनों परेशान हैं, वो इसलिए कह रहा था क्योंकि उसको पता था कि अगर ये नहीं बोलेगा तो चाइना हमसे लड़ेगा। आपको बता दें कि उन्नीस सौ उनसठ में अपनी संसद में इन लोगों ने इन लोगों ने एक बहुत बड़ी चीज़ की। उन्होंने ये कहा कि भाई साहब देखिए, हमारा देश जो है आज की डेट में इस स्थिति में है कि हम पर कभी भी चाइना अटैक कर सकता है। इन्होंने खुद एक्सेप्ट किया कि China can attack on us. इन्होंने कहा कि चाइना हम पर हंड्रेड परसेंट अटैक कर सकता है, हम इस चीज़ को बिल्कुल डिनाई नहीं कर रहे, चाइना हम पर युद्ध कर सकता है। ये नेहरू ने स्वयं बोला। तो ना नेहरू को ये पता था कि जो उन्होंने विचारधारा बनाई उन्होंने कहा हमें इसके लिए प्रिपेयर रहना चाहिए, बट हम रह नहीं पाए।
अब आते हैं नेहरू के अंदर क्या था। नेहरू जब भारत के अंदर आए, <clears throat> national Congress में इन्होंने बहुत बड़ा रोल प्ले किया। इन्होंने पहले भारत की विदेश नीति बनाई। जवाहरलाल नेहरू ने बेसिक पॉलिसीज बनाई न्यू दिल्ली में सात सितंबर उन्नीस सौ छियालीस को, जिन्होंने फॉरेन पॉलिसी के गोल्स डाले। पहला क्या था? एंड ऑफ कॉलोनिज्म और रेसिज्म, जातिवाद और उपनिवेशवाद खत्म हो, पावर ब्लॉक से अपनी स्वतंत्रता हो, उसके बाद close ties with China and Asian neighbours. शुरुआत में इन्होंने क्या बोला, हम किसी पावर ब्लॉक के साथ नहीं जाएंगे, दुनिया में जितना जातिवाद और जितना उपनिवेशवाद है उसको खत्म करेंगे, और अभी हम क्या करेंगे, अपने पड़ोसी राज्यों के साथ और चाइना के साथ अपने संबंधों को मधुर बनाएंगे। क्यों? क्योंकि भाई पड़ोसी से लड़के हम नहीं रह सकते। इन्होंने कहा यार अभी हमें अपने आप को डेवलप करना है, आस पड़ोस वाले अगर हम पर पीटा पत्थर फेंकेंगे तो हम या तो हेलमेट पहन के बैठे या हल चला लें। तो इन्होंने पहली आइडियोलॉजी जो बनाई ये बनाई कि दस से पंद्रह साल हम पर कोई अटैक ना करे। बहुत अलग है, सैंतालीस में अटैक हो गया, सैंतालीस अड़तालीस में अटैक हो गया जे एंड के को लेके पाकिस्तान वाला पहला वॉर। बट हमने कोशिश की कि हम लड़ाई ना करें, और हम कभी लड़ाई नहीं करना चाहते थे। <clears throat> अरे ठीक है यार, क्रोम नहीं चाहिए हमको। Nehru drew the foreign policies by declaring India would always keep away from the power politics. He also asserted wherever freedom is menaced of the justice threatened, where aggressive take, aggression takes place, we cannot be and we shall not be the neutral. इन्होंने कहा भाई जहां जहां जाति आऊंगी वहां वहां हम आएंगे और वहां पे हम बहुत कुछ बोलेंगे, जो कल के स्लाइड में आपने पढ़ा था। Nehru believed in extending India's aiding faith in U N. उन्होंने कहा यू एन के साथ में हूँ, मतलब यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के जितने भी दल हैं उनके साथ मैं सदैव खड़ा रहूंगा। तो इन्होंने उसके बारे में बात की और उन्होंने कहा बहुत महान शक्तियां हैं, इस ग्रेट पावर के साथ हम सदा जुड़े रहेंगे। हिंदी वर्जन ये रहा।
तो वापस लगानी है, इंग्लिश वाला वापस लगाना।
जी सर, लीजिए सर। रात को नींद आती नहीं है, दिन में नींद जाती नहीं है।
हाँ, यही होता है। नहीं, वो शांत कैसे पढ़ता था तो।
<clears throat> जीवन का सबसे बड़ा संघर्ष जागना ही है। सोते तो हर बंदे रहते हैं, जागना बड़ी बात है। अच्छा, एक बहुत अच्छा क्वेश्चन किसी ने आज मुझसे पूछा, मुझे उसका आंसर नहीं पता। हम गाने क्यों सुनते हैं? Why we hear music?
हम गाने क्यों सुनते हैं? Why we love to listen music? हर बंदे को, मतलब कोई भी हो, उसको कोई ना कोई बीट, कोई ना कोई ट्यून पसंद आ जाती है। ऐसा क्यों? और कभी कभार कोई गाना दिमाग में चढ़ जाता है, ऐसा क्यों होता है? Why we all are keen to listen music? और कभी कभार कोई बीट ऐसी लगती है कि मन करता है कान सुनता ही रहे सुनता ही रहे, कभी कभार ऐसी बीट आती है बक निकाल इसे बाहर, ऐसा क्यों होता है? और कभी कभार कोई गाना बहुत दिन तक पसंद आता है, उसे बार बार सौ सौ बार सुनते हो, उसके बाद उसी से बोर हो जाते, फिर दोबारा नहीं सुनते, फिर नया गाना पसंद आने लगता है, क्यों?
अपनी लाइफ से मतलब खुद डिफरेंट ऐसा कुछ।
हैं ऐसा कुछ होता है? और कोई?
अच्छा
अच्छा तो मुझे भी लगता है।
सुनिए,
हाँ बच्चों, आप लोगों के हिसाब से माइंड फ्रेश हो जाता है। ये देखिए, स्ट्रेस को कम करने के लिए, क्योंकि माइंड फ्रेश करना होता है। अच्छा भाई, जवाब गजब आते हैं, हम सच बता रहे हैं, चरण स्पर्श आप लोगों को, खुद को खुश करने के लिए। अच्छा, कभी आपका ब्रेकअप ब्रेकअप हुआ है? किसी लड़ाई धड़ाई हुई है, मार धाड़ वाली? अच्छा पता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत काबिल है। जैसे तुम्हारा आज ब्रेकअप हो जाए, तुम रील भी ढूंढोगे हुए कि दुश्मन न करे दोस्त ने वो काम किया है। कभी बेवफाई हुए है ना, कोई आपके साथ हो जाए, जा बेवफा जा, आज तक नहीं सुना साला वो गाना, पर उसी दिन वो टॉय कहीं ना कहीं से आ जाएगा। होता है ना, ये माइंड फ्रेश करता है, बर्बाद करता है। आपको पता है म्यूजिक कभी कभार आत्महत्या का सबसे बड़ा कारण बन जाता है। आप डिप्रेस्ड हो, गाने भी वही वाले आ गए।
अरिजीत सिंह आ जाते हैं बस।
अरे अरिजीत सिंह से खतरनाक आ जाता है, गंगा रोके तरह बजता ही रहा।
अरे वो आपके जमाने के
अरे वही जमाने आजकल रिमिक्स में आ रहे हैं। तो बेटा म्यूजिक जनरली क्या है, म्यूजिक की जो बीट्स है वो आपको रिलैक्स भी कर सकती है, नॉन रिलैक्सिंग भी बना सकती है। ये गलतफहमी है हमारी।
उनको फील कर सको।
टीचर सॉन्ग सुनने से मतलब है, उस सॉन्ग सुनने का मतलब है उस सॉन्ग को फील कर सको। नहीं, कई गाने ऐसे हैं, अब मैं बहुत बार उसका एग्जाम्पल दे चुका हूँ, वो फील नहीं होते, मैं दोबारा देना नहीं चाहता, वो फील वाला गाना नहीं है।
<laughs>
नेहा कक्कड़ के कई गाने जिनमें फील नहीं है, अश्लील है, उनको फील ही नहीं कर सकते आप। फील करोगे तो आप बर्बाद हो जाओगे। तो हर गाना फील करने वाला नहीं। और और सब छोड़ो, बादशाह के गाने सुन लो, यो यो हनी सिंह सुन लो, ये फील करने वाले गाने हमें तो नहीं लगते। कोकोनट में थोड़ी सी लस्सी मिलाकर लुंगी डांस, लुंगी डांस, इसमें क्या फील करोगे? कोकोनट, लस्सी या lungi, option A B C, कुछ नहीं। तो म्यूजिक को म्यूजिक की तरह सुनने के लिए भी आपको दो चीजें मिलती हैं, क्लासिकल, एक रॉक एंड पॉप निन्यानवे, और एक जैज भी आ गया आजकल। तो लोगों को ये नहीं पता क्लासिकल रॉक एंड पॉप में अंतर होता है।
कमेंट पढ़ते रहिए आप।
म्यूजिक एंजॉयमेंट के लिए। अच्छा,
कोई क्वेश्चन पूछे तो कमेंट नहीं आते पर्टिकुलर।
अरे भैया सब सिंगर हैं, सब तानसेन के यहाँ पैदा हुए थे, हम ही इकलौते जो पापा के पास आए हैं, बाकी सब तानसेन हैं। कोई बात नहीं, चलो रहने तो, इसके ऊपर जाएंगे तो इन लोगों का माइंड ही फ्रेश होता रहेगा और कुछ नहीं होगा, है ना। <clears throat> अब यहां पर अगली बात आती है, अरे भाई तू जो नॉन अलाइन मूवमेंट है उसका मतलब ये था कि भारत अपने हितों को प्रभावित करने वाले मुद्दों का निर्णय लेने के लिए स्वतंत्रता बरकरार रखी, किसी संकट में शामिल किसी एक दूसरे राष्ट्र का समर्थन करने की कोई पूर्व प्रतिबद्धता नहीं थी। इन्होंने कहा कि भाई हम स्वतंत्र हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम हमसे कहोगे हम परेशान हैं हमारा साथ दो, ये कमिटमेंट हम नहीं करते। डिपेंड करता है हमारी सिचुएशन पे, अगर हमारी सिचुएशन अच्छी है, हमारी कंडीशन अच्छी है, then definitely we will aid you and help you. अगर हम उस लायक है नहीं तो हमारी मदद कैसे करते। Let suppose आज यूक्रेन कहता है India is not supporting us, India कहता है हम खुद की मदद करें कि तेरी मदद करें भाई। कहता है जेलेंस्की की मदद के चक्कर में हमारे घर का भी तेल बंद हो जाएगा, तो वो नहीं कर रहा मदद। अब जैसे क्या प्रॉब्लम आई आपको पता है, यूक्रेन की मदद करने के लिए हर देश तैयार था, अमेरिका ने तो हमसे एयरक्राफ्ट ले लो। इंडिया क्यों जागा पता है? यूक्रेन वॉर के बाद इंडिया बहुत अच्छे से जागा है, पता है क्यों जागा है? बताओ, कौन बताएगा? यूक्रेन वॉर ने इंडिया को एक बहुत अच्छी सीख दे दी, क्या बताएं जल्दी बताएं। यूक्रेन वॉर ने इंडिया को बहुत अच्छी डिफेंस में एक सीख दी है, मैं बता चुका हूं दो बार। <clears throat>
एक पर डिपेंडेंसी।
अमेरिका ने अमेरिका ने यूक्रेन से कहा कि तुम हमारे प्लेन लेके उड़ा लो, तो उसने कहा सर हमको मिग उड़ाने आते हैं जो रशियन बनते हैं। देखिए हर एक प्लेन के उड़ाने का तरीका अलग है, बोइंग उड़ाने वाला एयरबस नहीं उड़ाता, एयरबस वाला बोइंग नहीं उड़ाता। वैसे ही जो रशियन एयरक्राफ्ट उड़ाते हैं वो अमेरिकन एयरक्राफ्ट उड़ा ही नहीं पाएंगे, उसकी टेक्नोलॉजी अलग है, उसकी फ्लाइंग जेस्चर अलग है, इनके अलग है। अब जैसे इंडिया में जब फ्रांस आया तो फ्रांस के लिए हमने अलग सी फ्लीट बनाई, राफेल उड़ाने वाले मिग नहीं उड़ाएंगे, पर उनको स्पेशल फ्लीट बनानी है। जैसे इंडिया में पूरी रशियन पायलट्स अलग हैं जो रशिया के पूरे गैजेट्स, रशिया के मैनुअल को समझ पाते हैं। अचानक से उन्हें अमेरिकन प्लेन दे दिया जाए वो बैठ के चला ही नहीं पाएंगे उसे। अब यूक्रेन से कहा तुम हमसे प्लेन ले लो और तुम लड़ो, तो उसने कहा सर पायलट भी देने पड़ेंगे। कह रहे क्यों? कहना मैं उड़ाना ही नहीं आता। अब अमेरिका की इस गलती से क्या था, अमेरिका ने कहा प्लेन दे दो, नहीं मिले, तो उसने हॉलैंड पोलैंड सबसे कहा कि तुम्हारे पास जो तुम्हारे एजिंग मिग इक्कीस से लेकर अट्ठाईस और उनतीस बी तक है वो दे दो और तुम हमसे नए प्लेन ले लो, हम तुम्हें ट्रेंड भी कर देंगे। अब यूक्रेन को ट्रेंड करने का टाइम नहीं है ना। इंडिया भी यही गलती करता था, इंडिया अभी तक रशियन सॉफ्टवेयर हार्डवेयर पे डिपेंडेंट था पूरी तरीके से। इंडिया ने उस चीज को बदलना स्टार्ट किया, इंडिजीनस प्लेन्स बनाएगा इंडिया। आज की डेट में फ्रांस पे डिपेंड करेगा, यू एस ए पे डिपेंड करेगा, वो हर एक कंट्री के प्लेन्स को अब उड़ाना सीखना चाहता है, वो अलग अलग फ्लीट तैयार करेगा। अगर इंडिया में पाँच सौ लोगों की पायलट की फ्लीट है जिसको अमेरिकन प्लेन उड़ाने आते हैं इमरजेंसी में, वो सबको सिखा सकते हैं।
बट हमारे किसी को उड़ाना ही नहीं आता। आज अमेरिका यूक्रेन में अपने पायलट्स नहीं भेजेगा, पायलट्स भेज दिए तो पता क्या होगा, America is directly indulging in war with Russia, वो नहीं भेज सकते। तो इस सिचुएशन में क्या है, यहाँ पर सिंपल सी चीज है, हम आपके फड्डे में टांग तब उड़ाएंगे जब हमारी टांग इतनी मजबूत हो, लोहा हुआ अंदर पड़ा हो कि कोई मारे तो मैं टूटे ना टांग। दुनिया में मॉडर्न डेज की सिंपल सा रूल है बेटा, जो आज I R बनता है वो ऐसे बनता है कि हम तुम्हारे साथ तो खड़े हैं पर तुम्हारे पास नहीं खड़े। In the I R today's is dialogue, I am with you but I won't be near to you, and that is the real world for I R of today. आज कोई भी कंट्री आपके साथ होने के बाद भी आपके पास नहीं। You can't trust even Russia, you can't trust even U S A. आज यू एस ए के साथ आपकी मैत्री संबंध है, बिल्कुल मानते हैं, पर ये मैत्री संबंध इतने अच्छे संबंध नहीं है कि चाइना पर अटैक करे तो यू एस ए चाइना पर अटैक कर दे, क्योंकि वो अपने इकोनॉमिक गेन पहले देखेंगे। इंडिया भी एग्जैक्टली वही करता है, इंडिया अपने इकोनॉमिक गेन पे ध्यान देता है। वो क्या कहता है, मेरे आर्थिक लाभ कहाँ से, उसके बिना वो भी किसी का साथ नहीं देगा। अब नेहरू का पहला सिद्धांत था नेहरू का पंचशील सिद्धांत। पंचशील सिद्धांत है क्या, इसको अगर ध्यान दें, पांच वर्जनाओं को दर्शाता है। बौद्ध ग्रंथों में वर्णित भारतीय भिक्षुओं ने व्यक्तिगत व्यवहार को नियंत्रित करते थे। नेहरू के अधीन यह विचार अंतर्राष्ट्रीय राज्यों के बीच संबंधों का मार्गदर्शन करने वाला एक केंद्रीय विषय बनाना था। भारत चीन संबंधों को नियंत्रित करने के लिए यही सिद्धांत प्रस्तावित किया गया, जो तिब्बत पर उनके द्विपक्षीय व्यापार संचालन को सुव्यवस्थित करने के लिए दोनों पक्षों के बीच में व्यापार समझौते में निहित था। इस आधार पर भारत और चीन अपने संबंधों के संचालन में निम्नलिखित पांच सिद्धांतों का पालन करेंगे। बुद्धिस्ट आइडियोलॉजी है, इसमें पांच सिद्धांत थे, क्योंकि तब तिब्बत फ्री था, तो इंडिया और तिब्बत के बीच में ट्रेड रिलेशन अच्छे थे। तो चाइना के साथ हम अपना संबंध ऐसा रखना चाहते हैं, क्योंकि चाइना तब से क्लेम कर रहा है कि तिब्बत मेरा है, तिब्बत मेरा है, आजादी के बाद से ये तिब्बत is mine. तो इंडिया क्या कर रहा है, इंडिया एक ऐसे सिद्धांतों को प्रतिपादित करता है जिसके तहत वो उस देश को संभाल पाए। तो इसके लिए इन्होंने पांच सिद्धांत निकाले जो आपके सामने लिखे हैं। पंचशील ऐसे पत्थरों पे भी लिखा था। पहला, एक दूसरे की क्षेत्रीय अखंडता और संप्रभुता के लिए परस्पर सम्मान, mutual respect for each others territorial integrity and sovereignty. इन्होंने कहा कि जो हमारा क्षेत्र है उसका सम्मान आपको करना पड़ेगा, हमारी ज्योग्राफिकल भूमि जो है उसका सम्मान आप करिए, आपकी ज्योग्राफिकल टेरिटरी का सम्मान हम करेंगे। अच्छी विचारधारा थी नेहरू की। नेहरू ने कहा ना तुम हमें उंगली करो ना हम तुम्हें करेंगे, तुम अपना जियो हम अपना जिए। पहला। दूसरा, आपसी गैर आक्रामकता। कह रहे एक दूसरे पे अटैक नहीं करेंगे, ना एक दूसरे से लड़ाई करेंगे, ताकि हम दोनों को मौका मिले अपना विकास करने का, अपना डेवलपमेंट करने का। अगर आपको डेवलपमेंट करना है तो आपको क्या करना है, एक दूसरे पर अटैक करने की जरूरत ही नहीं है। दूसरा, तीसरा, म्यूचुअल नॉन इंटरफेरेंस। आपके आंतरिक मामलों में मैं हस्तक्षेप नहीं करूंगा, मेरे आंतरिक मामलों में आप हस्तक्षेप ना करेंगे। जब तिब्बत वाला इश्यू हुआ तो इंडिया ने हस्तक्षेप नहीं किया, इंडिया ने यह सिद्धांत फॉलो किया। इन्होंने कहा कि हम आपके पास हस्तक्षेप बिल्कुल नहीं करेंगे।
आ, आ,
रिमोट यूज किया करिए आप।
अरे यार रिमोट की जरूरत ही नहीं, हम साठवें पन्ने पे आ गए। मतलब इतनी तेज हम आगे बढ़ गए, हमको खुद नहीं पता चला।
हम्म।
हूँ आ गया,
बताइए।
ठीक। अब इन्होंने हस्तक्षेप करने से मना कर दिया। इन्होंने कहा हम एक दूसरे पे कोई हस्तक्षेप की नीति नहीं अपनाएंगे, अगर हम हस्तक्षेप करेंगे तो हमको दिक्कत होगी। इन्होंने बिल्कुल हस्तक्षेप करने से मना कर दिया। इन्होंने सीधे कहा कि भाई जो भी चीजें हैं वो चलेंगी, पर इंटरफेरेंस एक दूसरे के साथ कोई नहीं करेगा। यही रीजन है जब तिब्बत के साथ इन्होंने लड़ाई की तो इंडिया ने बिल्कुल नहीं कहा कि भाई हम आपका साथ देंगे। ठीक, इसके बाद अगला क्या हुआ, इक्वलिटी एंड म्यूचुअल बेनिफिट, समानता और पारस्परिक लाभ। हम दोनों एक दूसरे के साथ इक्वलिटी से बात करेंगे, ना तुम गमीर ग, गमीर बोलते गरीब, ना तुम गरीब ना हम अमीर। कह रहे हैं ना तुम बड़े ना हम बड़े, ना तुम छोटे ना हम छोटे, ना कोई बड़ा मियाँ ना कोई छोटा मियाँ।
सर प्लीज आप बैठ जाइए, रिमोट ले लीजिए, दिख नहीं रहा है।
खड़े होके देख लो
आप क्या घूम रहे हैं ना सर?
तो पढ़ाएं कैसे,
लिख नहीं पा रहे।
लिखो जल्दी से,
ले रही हूँ।
समझ रहे हैं। अब यहां पर क्या है कि अगर आपको कोई भी चीज करनी है, बैठ जाएंगे तो पढ़ाएंगे कैसे नानी।
इतनी तेज हूँ, इतनी बैठ जाइए ना।
अब तीसरा है पीसफुल कोएग्जिस्टेंस। अब यहां पर कह रहे हैं कि हम चार हम दोनों नेशंस को अपने अस्तित्व को बचाए रखना है तो शांति और सौहार्द की आवश्यकता है। ये पंचशील सिद्धांत नेहरू लेके घूमते रहे अपने झोले में। और शुरुआत में क्या हुआ, ये पंचशील सिद्धांत आए तो चाइना ने कहा मैं साइन कर रहा हूं, मैं मैं हटा हुआ हूं, आप कर लीजिए फिर ही मैं आऊंगा।
नहीं सर, आप रहने दीजिए,
नहीं मैम अब मुझे डर लग गया,
हम यहाँ से कर लेंगे।
फोटो कब खींची है, हम लोग मल्टी टैलेंटेड। अच्छा हम ही घूम रहे हैं वो। अब ये पंचशील सिद्धांत लेके बेटा ये घूम रहे थे बहुत प्रॉपर मैनर में और हर जगह सेम तरीके से चरितार्थ हो रहे थे और चल रहे थे, इनको देख रहे थे हर व्यक्ति। अच्छा, नेहरू को लगा कि मेरे पंचशील सिद्धांत कसौटी जिंदगी के हैं, मंदिरा बेदी की तरह आगे बढ़ते जाएंगे, मुझे कोई दिक्कत नहीं होगी। बट वो शांति वाली कसौटी थी, ये वाली कसौटी प्रेरणा वाली नहीं थी, मतलब श्वेता तिवारी वाली नहीं थी, मंदिरा बेदी वाली होनी चाहिए थी। अब इन्होंने कसौटी जिंदगी में प्रेरणा ले आए, अब जो प्रेरणा लाए उन्होंने बर्बाद कर दिया इनको।
क्या आप कह रहे हो, तेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा।
इसीलिए बोला वो लिख रही है बेटा, लिख लिया, चलो आप समझो।
हाँ जी।
यहां पर बात आई कि नेहरू को यह लगा बेटा कि वो इस नेशन को डेवलप कर देंगे। अब इस तरह क्या होगा, पंचशील सिद्धांतों को जब ये लागू करेंगे तो चाइना ना हमें इंटरफेयर करेंगे ना उन्हें करेंगे, हम अपने डिसइंटीग्रेटेड स्टेट को वापस यूनाइटेड कर लेंगे, हम भारत को पूर्णता जोड़ देंगे। अगर भारत को हम पूर्णता जोड़ ले गए तो हमें लाभ मिल जाएगा, जो भारत इधर उधर भाग रहा है उसको हम अखंड कर देंगे।
ठीक। और वही चाइना ने कहा कि चाइना भी कह रहा है हम अपना डेवलपमेंट कर लेंगे अगर इंडिया इंटरफेयर नहीं करेगा। बट चाइना को लगा कि यार छोटा सा चाइना है मेरा, तो उसने कहा पहले तिब्बत कैप्चर करते फिर डेवलपमेंट करेंगे। अच्छा, इंडिया ने कहा था कि मैं भाई इंटरफेयर करूंगा ही नहीं आपके मामलों में। उन्होंने तिब्बत पकड़ा, उन्होंने कहा कोई बात नहीं सर आप ही का होगा। देखिए नेहरू बहुत अच्छे इंसान है, नेहरू ने कहा सर हो सकता है आपका हो, मैं बिल्कुल बुरा नहीं मानता, ये आप ही का है तो आप अपने पास ही रखिए। तो यहाँ पर म्यूचुअल कंटेंट्स की बात हुई, नॉन एग्रेशन की बात हुई, नॉन इंटरफेरेंस की, equality and mutual benefits and peaceful coexistence. अच्छा, इसको इज्जत से मानने वाली कंट्री मात्र थी भारत। भारत ने ही इसको प्रॉपर मैनर में फॉलो किया, बाकी किसी पावर ने इसको फॉलो नहीं किया। सिर्फ एक ही प्लेस था जिसने इसे ठीक से फॉलो किया, ठीक। अब ये जो चीज थी आपके सामने थी, अब ये रहने से क्या फायदा हुआ कि इंडिया ने तो इसे फॉलो किया, बाकी किसी ने नहीं फॉलो किया। तो अब यहाँ पर चीजें क्या हुई आपके लिए बदलनी स्टार्ट हो गई। अब पंचशील सिद्धांत खत्म होने के बाद क्या हुआ, पंचशील समझौते जो थे दो देशों के बीच में नहीं थे, इसमें विश्व शांति सुरक्षा की नींव के लिए माना गया और आज भी इनको बहुत अच्छे से देखा जाता है। मतलब ये पंचशील सिद्धांत जो है, अगर इन पांचों नियमों को आप आज भी फॉलो कर लें तो वर्ल्ड में युद्ध की स्थिति कभी बनेगी, विश्व सबसे शांत स्थिति में रहे अगर आप इन पंचशील सिद्धांतों को फॉलो कर लें। इसके बाद उन्नीस सौ पचपन में उनतीसवीं अफ्रीका एशियाई देशों की बाडुंग सम्मेलन के दौरान, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए दस सिद्धांतों में शामिल किया गया किसको, पंचशील सिद्धांतों को। ये हमेशा ध्यान रखना, ये जो फाइव आपके पंचशील सिद्धांत थे इनको बडोंग कॉन्फ्रेंस हुई थी उनतीस एफ्रो एशियन कंट्रीज की, उसमें दस मादों को मिलाकर इसको एक्सेप्ट कर लिया गया और इसे नॉन अलाइन मूवमेंट जो था है ना उसमें भी इसको डाल दिया गया बाद में। जो नैम आज भी चल रहा है उनमें पंचशील सिद्धांत जुड़े हुए, ये चीज आपको हमेशा याद रखें। अब यहां पर क्या है भाई, अगर किसी नेशन की आइडेंटिटी फॉलो करनी है तो ये पंचशील सिद्धांत अगर आप एक्सेप्ट कर लो तो वो कंट्री बहुत जल्दी से प्रॉपर मैनर में डेवलप भी हो सकती है, अपनी बेसिक चीज़ों को पूरी तरीके से कर भी सकती है। तो ये सोनली आप पर डिपेंड करता है कि आप एक नेशन को रिस्पेक्ट देना चाहते हैं कि नहीं देना चाहते। If you wish to give them respect then it's okay, नहीं देना चाहते तो बात अलग है, ठीक। अब आते हैं नैम पे, नॉन अलाइन मूवमेंट। नैम में एक इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है, नॉन अलाइन मूवमेंट इसलिए बना था कि हम कोई भी मिलिट्री अलायंस यू एस ए या सोवियत यूनियन का नहीं लगाएंगे और हम आइसोलेशन में रहेंगे, हम आप दोनों की बात नहीं मानेंगे, ठीक। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था कि give up your view about the particular question, adopt the other party's view on that question to please it, to gain it in the favour. इन्होंने कहा कि इंडिपेंडेंस हमें मिली है फॉरेन पॉलिसीज में, तो हम सबको सुनेंगे, सबको मानेंगे, सबकी सुनेंगे, सबको देखेंगे, बट करेंगे अपनी मर्जी। अब यहाँ पे नॉन अलाइन मूवमेंट के जो मेंबर्स थे उनका नाम याद रखना, फाइव लीडर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इन पांचों का नाम आपके दिमाग में हमेशा होना चाहिए।
पहले हैं नेहरू, दूसरे हैं गमल, है ना, अब्देल नसीर, इसके बाद है सुकनारो, उसके बाद है कावे नक्रुमा, और उसके बाद है यूगोस्लाविया जोसेफ ब्रॉन्च टिट्टो। ये चार नाम आपको याद रखने बस। बेटा हिंदी में भी नाम वही होंगे, नाम में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, तो आप लोग लिख लें, वरना फिर बच्चे डांटेंगे कि सर आप घूमते रहते, हम बैठ जा रहे हैं। लिख ले बेटा, वेरी गुड, ठीक है। पहली समिट नाम की कहां हुई थी? बेलग्रेड में नाइनटीन सिक्सटी वन में। और ये जो थी, जो अभी न्यूली इंडिपेंडेंट नेशंस थे उनका ग्रुप था, और इन्होंने कहा था जितने लोगों ने हम पर रूल किया उनमें से हम किसी को नहीं जोड़ेंगे अब, तो ये किसी भी मूवमेंट में जुड़ने को तैयार नहीं थे। सोना चांदी हीरे मोती का क्या करना मुझको। अच्छा, कल मैं पाँच सौ रुपये हारा हूँ, मैं स्वीकृत करता हूँ, हंसी मजाकी में शर्त लगी थी लगी थी, वो उधारी है, दिए जाएगा। नहीं हारे तो हारे, अब हंसी मजाक ही हो, बट एक चीज करी तो करी, बट हाँ थोड़ी देर तुम्हें भी बीच में लगा होगा ना यार जीत जाएगी क्या,
आरसीबी क्या सोच के लगा थी सर पाँच सौ रुपये तो क्या सोच के लगाए थे?
गजब। हाँ कल, हाँ नहीं आरसीबी कल जीतती थी, जीत सकते थे
सौ का सौ सौ का दो हज़ार मिल रहा था आरसीबी को।
हैं। अरे हमने ऐसे हंसी मजाक में दोनों लोग बैठे थे कि भैया कौन जीतेगा, तो हो गया।
हम तो लगाते बीस हजार बारह।
दोबारा मत करियो।
अब ना करो।
सर आरसीबी सर कभी लिया ही ना करिए आप।
नहीं मेरी प्रेडिक्शन पहली बार हमने एक चीज इससे भी बोली है, हम ऐसे बोलते हैं सही होता है, जब शर्त लगा लेते वो टीम सच में हार जाती। गरीब हो गई बेचारी कल टीम, शर्त नहीं लगाते जीत जाती। कल मुझे बड़ा बुरा लगा,
उनकी खतरनाक टीम हैदराबाद ही उसी लगाना था।
हैदराबाद मैच तो हारेगी बेटा अगला, देख लेना, नसों डलक गई है ना मेरी इसके ऊपर, अब उसे हरा के मानूंगा मैं।
आहे लग गई ऐसा बोलो।
नैम नैम जो है वो दो रीजंस के कारण भारत के लिए महत्वपूर्ण था। गुटनिरपेक्ष आयोजन में भारत की योग्यता के आधार पर स्वतंत्र अंतर्राष्ट्रीय निर्णय लेने की अनुमति दी, जिससे उसके हितों की पूर्ति हुई। Non aligned movement allowed India to take independent international decision based on the merit which served its interest. अब समझो, नैम गुट ने क्या कहा, आप अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों में आप डिसीजन ले सकते हो जो सारे नैम ग्रुप और आपके लिए अच्छा हो। भारत एक लीडर की तरह उभर रहा है, कब? जब ही आजाद हुआ है। तो नैम से कहीं ना कहीं नेहरू का कद अंतर्राष्ट्रीय पद पर ऊंचा हो रहा है और वो कोई देखना नहीं चाहता।
लंबी नाक वाले गोरे चिट्टे इंसान कैसे ऊपर चले जाए, चलो कोई बात नहीं। It enable India to balance the two super power, ठीक है, मतलब super power, two super power as neither of the super power could pressurise India to take her for granted. अब इससे क्या हुआ, दो महाशक्तियों के बीच में संतुलन बनाने में सक्षम बनाया, क्योंकि कोई भी महाशक्ति भारत पर दबाव नहीं डाल सकती थी, ना ही उसे हल्के में ले सकती थी। अब कोई ये नहीं कह सकता भारत ही तो है, भाई भारत भी उनतीस लोगों को लेकर बैठा है, भारत नहीं है, भारत है। उसने अपना वेटेज बढ़ा दिया नैम के साथ। तो कहीं ना कहीं नेहरू देखिए अंतर्राष्ट्रीय पद पर कह रहे हैं ना अमेरिका के ना रशिया के, ना तुम्हारे साथ सनम ना तुम्हारे साथ सनम। अब वो सब कह रहे हैं अच्छा तो किसके साथ हो तुम, कह रहे हैं उनतीस दोस्त है मेरे, and I love friendship not love. बस खत्म। आपकी जिंदगी में प्यार हो ना हो, मैं जीवन का उसूल बता रहा हूं, आपका एक अच्छा दोस्त जरूर होना चाहिए। आप प्यार के बिना एक पल में रह सकते हो, पर दोस्त के बिना जिंदगी भर नहीं रह सकते। और वो ऐसा दोस्त होना चाहिए जिससे आप हर चीज शेयर करो, उसके साथ रो, उसके साथ बैठो। प्यार अपनी जगह है, दोस्त अपनी जगह है, दोस्त कभी मत छोड़ो। बट वो ऐसा दोस्त होना चाहिए जो आपके लिए अखंडित हो, वो ना आपको धोखा देना आप उसे दो। हाँ, दोस्त प्यार भी बन सकता है और प्यार दोस्त भी हो सकता है, ये एक अलग एपिसोड है। बट दोस्ती होना बहुत जरूरी है। और भारत ने ये सीख उन्नीस सौ सैंतालीस में ले ली थी कि हम किसी के बहकावे में पैम्पर होने पे नहीं जाएंगे। पैम्परिंग मतलब किसी को खूब सारे गिफ्ट देके अपनी तरफ करना। भारत पैम्पर होने वाला देश नहीं था। भारत को ये पता था कि गिफ्ट तो नाशवान है, नश्वर हैं, आज हैं कल नहीं रहेंगे, पर देश हमेशा रहेगा, देश रहना चाहिए। जो देश के क्रांतिकारियों ने आइडियोलॉजी बनाई थी वो हमेशा रहे, हम रहे ना रहे हमारा देश रहना चाहिए। तो नेहरू ने उस आइडियोलॉजी पे अपने को इस जगह खड़ा कर दिया कि वो दो सुपर पावर ग्रुप जो थे वो इंडिया को हल्के में नहीं ले रहे। एक बार चाइना से मजाक कर सकते थे, इंडिया से नहीं कर पा रहे थे। हाँ, इंडिया की एक डिसीजन मेकिंग थोड़ी गलत रही, नैम जैसी चीजें बनाई और यू एन की परमानेंट सीट नहीं ले पाए। ये तो दर्द है मुझे आज भी। इनके पास परमानेंट सीट आज जो लड़ रहे हैं अब तो वैसे नहीं मिलेगी हमारी।